मंगलवार को करें ये उपाय, किस्मत देने लगेगी साथ, बनने लगेंगे हर बिगड़े काम। दोस्तों, मेरे YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे मंगलवार को करें ये उपाय, किस्मत देने लगेगी साथ, बनने लगेंगे हर बिगड़े काम। दोस्तों, मंगलवार का दिन पवित्र पवन पुत्र Hanuman Ji को समर्पित है। Hanuman Ji की पूजा करने से सारे संकट टल जाते हैं, इसलिए इन्हें संकट मोचन भी कहते हैं। दोस्तों, आइए जानते हैं मंगलवार के क्या उपाय हैं। इसके पहले मेरे YouTube channel पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe कीजिए, बगल में बेल आइकन उसको पुश कीजिए, जिससे मेरी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सनातन धर्म हिंदू पंचांग के हिसाब से मंगलवार का दिन संकट मोचन Hanuman Ji को समर्पित है। शास्त्रों में बताया गया है कि मंगलवार के दिन ही शिव जी ने Hanuman Ji के रूप में अवतार लिया था। मंगलवार के दिन पूजा पाठ करने और Hanuman Ji को ध्यान करने से बजरंग बली प्रसन्न होते हैं, जिससे सारी मनोकामनाएँ पूरी होती हैं और संकट एवं कष्टों का निवारण होता है। ज्योतिष शास्त्र में भी इस दिन को शुभ बताया गया है। मंगलवार को Hanuman Ji की पूजा करने का विशेष प्रावधान है। मंगलवार के दिन Hanuman Ji की पूजा के साथ कुछ उपायों को करने से संकटों से मुक्ति मिलती है और सारे बिगड़े काम बनने लगते हैं। इन खास उपायों से आप Hanuman Ji को भी प्रसन्न कर सकते हैं। जानते हैं मंगलवार से जुड़े उपायों के बारे में। वीडियो अच्छी लगे तो like और ना अच्छी लगे अनलाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा। चलिए देखते हैं क्या उपाय हैं। मंगलवार के दिन सुबह स्नान आदि करने के बाद हनुमान मंदिर जाएं और भगवान के सामने घी का दीपक जलाएं। साथ ही Hanuman Ji को चोला चढ़ाएं, माला पहनाएं और लड्डुओं का भोग लगाएं। इसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ करें। इस उपाय को करने से बजरंग बली प्रसन्न होते हैं, राह में आने वाली सभी बाधाओं को शीघ्र ही दूर कर देते हैं। नेक्स्ट है, आर्थिक संकट से छुटकारा के लिए मंगलवार के दिन बंदरों को गुड़, चना, मूंगफली या केला खिलाएं। अगर ये चीज़ें बंदरों को खिलाना संभव न हो तो आप किसी गरीब या ज़रूरतमंद को इन चीज़ों को दान कर सकते हैं। इस उपाय को ग्यारह मंगलवार तक करने से आर्थिक तंगी दूर हो जाती है। नेक्स्ट है, घर पर कोई छोटा बच्चा है अरे और वह खूब रोता है तो मंगलवार के दिन नीलकंठ का पंख बच्चे के बिस्तर के नीचे लगा दें।
नेक्स्ट है, mangalwar ke din राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। इससे Hanuman Ji की कृपा से जीवन की समस्त समस्याओं से मुक्ति मिलती है। नेक्स्ट है, Hanuman Ji को प्रसन्न करने के लिए मंगलवार को शाम में Hanuman Ji को केवड़े और इत्र का और गुलाब की माला चढ़ाएँ। नेक्स्ट है, mangalwar ke din जौ के आटे में काला तिल और तेल मिलाकर एक रोटी बनाएँ। इस रोटी को तेल और गुड़ चुपड़कर नज़र लगने वाले व्यक्ति को बच्चे से सात बार वार कर भैंस को खिला दे। इससे बुरे नज़र का प्रभाव तुरंत खत्म हो जाता है। ये थे mangalwar ke din करने के उपाय। वीडियो अच्छी लगे तो like और share कीजिएगा। चलिए अगली वीडियो मिलते हैं। राधे राधे।